पिछला रिवीजन किया आपने? लो मैं एक बार फटाफट रिवीजन करवा दूं आपको। पिछले में ज्यादा राजा भी नहीं पढ़े थे, दो ही राजा पढ़े थे। मोटा राजा उदय सिंह पंद्रह सौ तिरासी में jodhpur का खालसा तोड़ के अकबर ने राजा बनाया और उसने सबसे पहले मारवाड़ का राजा है जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार की। अपनी बेटी मानीबाई या जिसको जोधाबाई कहते हैं उसकी शादी सलीम के साथ की और उसी की एक उपाधि है आपके जगत गोसाई। और मैं आगे और पढ़ेंगे तो और बता दूंगा कि खुर्रम सांझा जिसको आप कहते हो तो सांझा उसी का बेटा हुआ करता था। और फिर हमने पढ़ा कल्ला रायमलो सिवाना का सामंत हुआ करता था, उदय सिंह के छोटे भाई रायमल का बेटा था। पंद्रह सौ नवासी में जब अकबर ने सेना भेजी थी तो उसने उस टाइम सिवाना का दूसरा साका किया था, उसमें जौहर को लीड उसकी पत्नी भान कंवर ने किया था जो बूंदी के राव सुरजन की बेटी थी। और फिर उसके बाद में हमने कल्ला रायमलोत के मरसिए लिखे थे पृथ्वीराज rathore ने। मरसिए क्या होते हैं मैंने बताया था कि किसी के मरने के बाद में जो दोहे लिखे जाते थे मरसिए थे, पर उसके जिंदा रहते लिख दिए गए थे। एक तो हमने और बताई थी कि बारात के स्वागत करने को शामिल आ जाते हैं। फिर एक हमने पढ़ा था गज सिंह जिसको जहांगीर ने दल थम्बन की उपाधि दी थी। अपनी प्रेमिका अनारा बेगम के कहने पर उसने अपने छोटे बेटे जसवंत सिंह को jodhpur का राजा बनाया, बड़े बेटे अमर सिंह को उसने नागौर दे दिया था। और फिर गज सिंह के टाइम में केशवदास गाडण ने गज गुण रूपक, अमर सिंह जी दुआ और विवेक वार्ता नाम की किताबें लिखी और हेम कवि ने गुण भाषा चरित्र नाम की किताब लिखी थी। फिर इधर अपने जसवंत सिंह जी पर, सॉरी वो अमर सिंह rathore पढ़ा था, नागौर के राजा थे। सोलह सौ चौवालीस में कर्ण सिंह के साथ में उन्होंने आपके मतीरे की राड नाम का युद्ध लड़ा था। बीकानेर के राजा थे। सीलवा और जाखनिया गांव की सीमा को लेकर वो युद्ध हुआ था। और फिर उसने अमर सिंह rathore ने आगरा में शाहजहां के दरबार में मीर बख्शी सलावत खान को मार दिया था। और फिर हमने उसके बाद में पढ़ा था कि अर्जुन सिंह गौड़ बाद में वापस अमर सिंह को मारता है और अमर सिंह खुद की छतरी नागौर में सोलह खंभों की बनी हुई है और आगरा किले का बुखारा दरवाजा शाहजहां ने बंद करवा दिया था, उसको अब अमर सिंह दरवाजा कहते हैं। और अठारह सौ नौ में जॉर्ज स्टील ने उसको खोला था और उसे मास्टर ऑफ डेगर कहा जाता है, कटार का धनी कहा जाता है। इतनी बातें हमने पढ़ी थी। अब आगे पढ़ते हैं, देखो अपना आगे कौन सा राजा पढ़े तो आगे अपने आगे जसवंत सिंह, जसवंत सिंह के बारे में पढ़ते हैं। तो <clears throat> जसवंत सिंह अभी मैंने बताया था कि गज सिंह ने अपने छोटे बेटे को राजा बना दिया था। सोलह सौ अड़तीस में राजा बन गए थे, अठहत्तर तक राजा रहे थे। क्या क्या बातें इनके बारे में अपने पढ़ लेते। छोटी उम्र में राजा बना इसलिए संरक्षक बनाया गया था राज सिंह कुंपावत। याद रखना भाई इस बंदे की बात, पूछा हुआ सवाल है, कोई दोबारा पूछ लेगा। वैसे तो मैं आगे हम छतरियां वगैरह पढ़ते तो मैं और बताता कि jodhpur में, jodhpur के जो सामंत जीते हुए थे, फ्यूडल लॉर्ड जीते भी हुए थे, उनकी छतरियां बनने की जो जगह है उसका नाम है कागा। और मैं वहां पे लिखवाता भी हूं कि कागा के अंदर सबसे अच्छी छतरी किसी की है तो वो राज सिंह कुंपावत की है। पर अपने यहाँ पर थोड़ा याद रखना कि राज सिंह कुंपावत जो थे इनके संरक्षक थे, इनके पैटर्न हुआ करते थे। कहानी तो ऐसी भी है कि।
जसवंत सिंह जब राजा बन गए थे और जसवंत सिंह में बीमार रहने लग गए थे, किसी तांत्रिक से पूछा कि बीमार क्यों है, तो उन्होंने कहा कि इनके अंदर भूत प्रेत का साया है और भूत प्रेत का साया तभी मिट सकता है जब कोई इनके बराबर शक्तिशाली आदमी अपनी बलि दे, नर बलि देनी पड़ेगी, व्यक्ति अपनी इच्छा से इनके बराबर शक्तिशाली और बलि दे। कौन बलि दे साहब, कौन यूं चला के मरना चाहे? पर जब पता चला राज सिंह कुंपावत को कि राजा यदि मेरे मरने से ठीक हो सकता तो उनका मेरी बलि ले लीजिए, मतलब इस प्रकार के भी लोग हुए थे। तो वो राज सिंह कुंपावत संरक्षक रहे थे, रक्षा भी मतलब उस लेवल तक जाके रक्षा करने वाला बंदा रहा है। फिर इसके बाद में ये, ये थोड़ा सा देखो पढ़ने वाली सी चीज है। शाहजहां लास्ट टाइम में थोड़ा बीमार हुआ अपनी जिंदगी में, और बीमार हुआ तो सूचनाएं फैल गई कि साहब शाहजहां मरने वाला है। एक दिन मैंने पहले भी बात बताई थी आपको कि शाहजहां मरने वाला है, ऐसी खबरें फैल गई। तो शाहजहां के बेटे आपस में लड़ पड़े थे। दारा शिकोह है, औरंगजेब, सुजा और मुराद नाम के चार लड़के थे और चारों आपस के अंदर लड़ पड़े थे। कहते हैं कि ज्यादातर जो अपने rajput राजा थे वो दारा शिकोह की तरफ थे। दारा शिकोह बहुत भला ही था। मेवाड़ वाले राज सिंह को छोड़ दो, मैंने कहा था उसने इनडायरेक्टली औरंगजेब को सपोर्ट कर दिया था, बाकी सारे के सारे डायरेक्टली सपोर्ट के अंदर ही थे। ज्यादातर जो थे, मोस्ट ऑफ किंग जो राजस्थान के थे वो दारा शिकोह के सपोर्ट में थे। दारा शिकोह के औरंगजेब के बीच में युद्ध हुआ, धर्मत का युद्ध। मध्य प्रदेश में एक जगह पड़ती है धर्मत, धर्मत का युद्ध हुआ। किस किस के बीच में? तो औरंगजेब के और दारा शिकोह के बीच में। इसमें दारा शिकोह ने दो सेनापति भेजे थे। एक सेनापति तो जसवंत सिंह था और दूसरा जो सेनापति था वो था कासिम खां। कासिम खान था। औरंगजेब बड़ा इंटेलिजेंट आदमी था और उसने कासिम खान को अपनी तरफ मिला लिया और उसने कासिम खान कहा, अरे कासिम खान तू किसी हिंदू का साथ कैसे दे सकता है? और कासिम खान ने कहा, सब हिंदू का, मैं तो दारा शिकोह की तरफ से लड़ने हूं, दारा शिकोह आपका भाई है, आप मुसलमान हो तो वो मुसलमान है। औरंगजेब ने कहा तू भोला है, दारा शिकोह का है मुसलमान है, हिंदू है, हिंदुओं के साथ ही रहता है वो। तू तो ये बता, तेरे साथ अभी साथ में सेनापति और बन के कौन है? तब जसवंत सिंह। कौन है वो? उसने कहा वो तो हिंदू है। और कौन है सेनापति? रतलाम का रतन सिंह राठौड़ हमारे साथ है। वो सर सही कह रहे हो आप। का पिछला युद्ध कौन सा हुआ तुम्हारे दारा शिकोह का? का बहादुरगढ़ का युद्ध हुआ, बहादुरपुर का युद्ध हुआ। उसमें कौन गया था सेनापति? उसमें तो मिर्जा राजा जयसिंह गया था जयपुर वाला, वो वो भी हिंदू है। देख ले तुम्हारे सारे सेनापति हिंदू है तो दारा तो हिंदू बन गया और तुम मुसलमान मुसलमान मेरे साथ आ जाओ। इसलिए कासिम खान युद्ध से पहले औरंगजेब की तरफ मिल गया था। इसलिए जब युद्ध हुआ तो युद्ध के अंदर दारा शिकोह वाला पक्ष हारना ही था। तो कहते जसवंत सिंह, पर जसवंत सिंह बहुत बहादुरी से लड़ा था इस युद्ध में। फाइनली जसवंत सिंह घायल हो जाता इस युद्ध में। भले कासिम खान चला गया था फिर भी वो दारा का वफादार था, दारा की तरफ से लड़ा था जसवंत सिंह। पर जसवंत सिंह घायल हो गया इस युद्ध में। घायल हुआ तो बाद में युद्ध छोड़ के आ गया था। और जब युद्ध छोड़ा तो सेना तो वैसे ही अपने आप में मनोबल टूट गई थी और औरंगजेब इस युद्ध के अंदर जीत जाता है। एक तो वो कहानी कि जसवंत सिंह जब इस युद्ध से वापस आया तो जसवंत सिंह की एक हाड़ी रानी थी।
बूंदी के हाड़ा चौहानों की बेटी थी तो हाड़ी रानी होगी, उसका नाम भी भाई जसवंत ही था। दोनों पति पत्नी का नाम एक ही है, उसका जसवंत दे, नवजोत सिंह सिद्धू और नवजोत कौर सिद्धू, वैसे ये राजा का नाम भी जसवंत सिंह और रानी का नाम भी जसवंत दे। पर उसको जब पता चला कि मेरे पति युद्ध हार के वापस आ रहे हैं, तो उसने किले के दरवाजे बंद करवा दिए और उसने कहा था ऐसे लिच्चड़ पति से अच्छा है पति हो ही नहीं। राजा उधर आया और उधर आते गेट कीपर ने कहा कि आप कौन? मैं मार जसवंत सिंह यार, अंदर आने दो। उन्होंने कहा आपको तो रानी ने कहा कि आप तो मर गए, आपका तो बाहर ही कर दिया हमने, बारह दिन ही खत्म कर दिए यहाँ पे, और आपको अंदर नहीं आने देंगे। फाइनली कहते हैं कि रानी को बुलाया गया गेट पे, जसवंत सिंह ने हाथ पग जोड़े, जसवंत सिंह ने कहा आइंदा के बाद में कभी ऐसे नहीं आऊंगा, एक बार आने दे, हमेशा लड़ूंगा मैं। तब जाके रानी ने उसको वापस आने दिया था कि युद्ध के बीच में से कभी नहीं आऊंगा। तो याद रखना भाई कि कौन सी एक रानी ने अपने पति के युद्ध में से वापस आने पर या युद्ध में हार कर वापस आने पर किले के दरवाजे बंद कर दिए थे, तो हाड़ी रानी जसवंत दे थी। कौन से राजा की रानी थी? तो जसवंत सिंह की रानी थी, याद रखना। अब एक तो ये धर्मत वाला युद्ध, अब ये धर्मत वाला युद्ध होने के बाद में बाद में एक युद्ध और होता है इनके बीच में, सामूगढ़, सामूगढ़ का युद्ध होता है। सामूगढ़ वाले में औरंगजेब वापस जीत जाता है। सामूगढ़ वाले में औरंगजेब जीत गया तो औरंगजेब आगरा चला जाता है, राजतिलक वगैरह करवा लेता है। सामूगढ़ वाला जीत गया तो राजस्थान वाले राजाओं के समझ में है कि यार लफड़ा है तो क्या किया जाए। तो मिर्जा राजा जयसिंह रे जो थे औरंगजेब की तरफ आने शुरू हो गए थे, दारा का पक्ष इन्होंने छोड़ना शुरू कर दिया था, औरंगजेब की तरफ आने शुरू हो गए। मिर्जा राजा जयसिंह ने जसवंत सिंह को भी कहा कि जसवंत सिंह यार तू भी देख ले, थोड़ा इधर ही आ जा। तो जसवंत सिंह भी औरंगजेब से बातचीत करनी शुरू कर देता है। इतने में औरंगजेब की अपने एक दूसरे भाई के साथ लड़ाई होती है, सुजा, बंगाल का जो गवर्नर था सुजा, उसके साथ में युद्ध होता है। आगरा के पास में एक जगह पड़ती है खजुआ, खजुआ का युद्ध। तो पहले तो ये याद रखना, धर्मत, धर्मत तो औरंगजेब के और दारा शिकोह के बीच में हुआ है, जिसमें दारा शिकोह के सेनापति जसवंत सिंह और कासिम खान है। कासिम खान पहले ही उधर मिल गया, इसलिए जसवंत सिंह लड़ा, लेकिन युद्ध में घायल होने पर बीच में से वापस निकल गया, तो इसकी हाड़ी रानी जसवंत देने के लिए के दरवाजे बंद कर दिए थे। अब दूसरा सुनना, दूसरा युद्ध हुआ खजुआ का युद्ध एक और, ये हुआ औरंगजेब और सुजा के बीच, औरंगजेब और सुजा के बीच में होता है। दूसरा एक और भाई था इसका सुजा, उसके साथ में हुआ। इसी युद्ध में जसवंत सिंह गया औरंगजेब की तरफ से था लड़ने के लिए, औरंगजेब ने बुलाया गया, वहां जाके बैठ भी गया कैंप के अंदर। पर बाद में इसको लगा कि नहीं यार औरंगजेब खराब आदमी है, औरंगजेब का तो क्या ही साथ दिया जाए। इसने सुजा से बातचीत की, सुजा कोई प्लान हो तो बता। तो सुजा ने कहा ठीक है भाई मेरी तरफ से सॉफ्ट कॉर्नर है। तो इसने कहा अपने औरंगजेब की तरफ से नहीं लड़े। तो कहते हैं रात को औरंगजेब का कैंप ही लूट लेता है, औरंगजेब का कैंप लूट कर वापस अपने jodhpur आ गया था, किसी की तरफ से नहीं लड़ना रहे तुम्हारे। तो कुल मिलाकर उसमें एक तरीके से सुजा की सहायता ही हुई। तो कहते भाई औरंगजेब का साथ छोड़ के एक तरफ से किसकी तरफ चला जाता है, सुजा लड़ा नहीं था पर ये बीच में से हट गया, तो हम कहते भाई सुजा की सहायता हो गई थी। तो दोनों याद रखना भाई कि आपके धर्मत वाले युद्ध में तो दारा शिकोह की तरफ से गया था, दारा शिकोह की तरफ से लड़ा भी था, और हार गया था इसलिए बाद में वापस आया था और जसवंत देव ने किले के दरवाजे बंद कर दिए थे। खजुआ वाले युद्ध के अंदर ये औरंगज़ेब की तरफ़ से लड़ने के लिए गया था, लेकिन बाद में सुजा के साथ समझौता करके औरंगज़ेब के कैंप लुट के वापस आ जाता। समय ने पलटा खाया, सुजा हार के भाग गया उधर। सुजा हार के भाग गया तो वापस दारा सिकोह अभी तक बचा हुआ था। अपने अजमेर के पास में दौराई का युद्ध होता है, उसमें दारा सिकोह वापस लड़ता है औरंगज़ेब के खिलाफ। दारा सिकोह ने इनको भी मैसेज किया जसवंत सिंह को आओ, पर ये कोई जसवंत सिंह है अपने राजस्थान वाले उस टाइम दारा सिकोह की तरफ़ से नहीं गए। फाइनली दारा सिकोह को पकड़ के मार दिया गया और औरंगज़ेब देश का बादशाह बन गया। बादशाह बन गया तो मिर्ज़ा राजा जय सिंह ने वापस जसवंत सिंह को कहा, क्यों पंगे लेता है? अरे अब उधर ही चल ले अपने। तो जाके इनका समझौता करवा दिया और बाद में जसवंत सिंह वापस औरंगज़ेब के पास जाने लग गया था। तो दो याद रखना भाई, उत्तराधिकार युद्ध में तो धर्मत का युद्ध और एक खजुआ वाली युद्ध, दोनों के अंदर इसकी कहीं ना कहीं भूमिका थी। दोनों बातें याद रखना। अब आगे बढ़ते हैं इससे, देखो। अब इसके बाद, अब जब औरंगज़ेब के पास में ये जसवंत सिंह जब औरंगज़ेब के पास चला गया तो औरंगज़ेब ने इसको साउथ में भेज दिया था कई दिन तक, दक्षिण भारत में, कि वहाँ दक्षिण भारत जाकर काम करो। दक्षिण भारत में शिवाजी लड़ रहा था उस टाइम। मराठे शिवाजी के नेतृत्व में नए नए लड़ाके बने ही थे और औरंगज़ेब ने वास्तव में तो अपने मामा जी को भेज रखा था वहाँ, शाइस्ता खान। और शाइस्ता खान की हेल्प के लिए साथ में भेज दिया गया जसवंत सिंह। पर वहाँ कहते हैं कि साहब जसवंत सिंह मराठों के खिलाफ सॉफ्ट कॉर्नर रखता था और उसने एक दिन जब शिवाजी को घेर के बैठे हुए थे शाइस्ता खान और जसवंत सिंह और सब, और उसने जसवंत सिंह ने एक बार शिवाजी की हेल्प की और शिवाजी को 400 सैनिकों के साथ में और वहाँ किले के अंदर घुसा दिया था और शिवाजी अंदर घुस के शाइस्ता खान का अंगूठा काट लेता। जब औरंगज़ेब को ये बातें पता चली तो औरंगज़ेब ने शाइस्ता खान को भी वापस बुला लिया था, बंगाल भेज दिया था कि तेरे से पार नहीं पड़ेगी। और उसे लगा यार ये जसवंत सिंह आज तो केवल शिवाजी की इतनी हेल्प कर रहा है, कल को जसवंत सिंह उसकी तरफ़ भी हो सकता है और उसकी तरफ़ होके भी मेरे खिलाफ लड़ सकता है, तो क्या किया जाए। तो जसवंत सिंह का तो ठेठ अफ़गानिस्तान पोस्टिंग कर दी थी। अब अब वाली सी बात है जी, अब भी कोई बदमाश ऑफिसर होता है ना तो उसको सीनियर कहता है, आप जब RAS लग जाओगे या आप किसी भी नौकरी के अंदर होगे तो आपका कोई ना कोई सीनियर कह देगा कि देख ज्यादा बदमाशी की तो जैसलमेर बाड़मेर देखा हुआ है क्या, वहाँ ट्रांसफ़र कर दूँगा, क्योंकि बॉर्डर एरिया आज है, डूंगरपुर बांसवाड़ा भेज दूँगा मैं तेरे को, क्योंकि बॉर्डर एरिया है, वहाँ पर भेज दिया करते थे। वैसे वैसे पहले मुगलों के टाइम में से कोई भी ट्रांसफ़र करना होता, ऐसे किसी रिबेलियन का, कोई ऐसा राजा जो उनके खिलाफ विद्रोह कर सकता था तो अफ़गानिस्तान भेज दिया करते थे। तो बाद में इसको भी कहाँ भेज दिया गया था, काबुल। तो ध्यान रखना भाई, ये शिवाजी के खिलाफ सॉफ्ट कॉर्नर रखने वाला आदमी था। कुल मिलाकर औरंगज़ेब से तो थोड़ी बनती कम ही थी। काबुल भेज दिया गया। काबुल में वहाँ पर एक जगह थी जमरूद का थाना, वहाँ जमरूद का थाना में इसकी पोस्टिंग थी और वहाँ जमरूद का थाना में ये सोलह सौ अठहत्तर के अंदर मृत्यु हो गई थी इसकी। और कहते हैं जब इसकी वहाँ पर मृत्यु हुई थी तो औरंगज़ेब बड़ा राजी हुआ था और औरंगज़ेब ने कहा था मजा आ गया यार। और औरंगज़ेब उस दिन कहता है कि आज कुफर का दरवाजा टूट गया। याद रखना भाई, ये कोई पूछेगा कि किसकी मृत्यु पर औरंगज़ेब ने ऐसा कहा था कि आज कुफर का दरवाजा टूट गया, जसवंत सिंह की मृत्यु पर औरंगज़ेब ये कहता है।
कि आज कुफर का दरवाजा टूट। कुफर का मतलब होता है धर्म विरोध, कि इस्लाम के जो खिलाफ हुआ करते थे, एंटी इस्लाम हुआ करते थे, उनको बोलते थे काफिर। और जो काफिर होते थे वो जो मानते हैं, जो विचारधारा है, वो विचारधारा कौन सी होगी? कुफर। तो इस्लाम के विरोधी विचारधाराएं, एंटी इस्लाम जो भी विचारधाराएं हुआ करती थी, उनको कुफर कहा करते थे। तो एंटी इस्लाम हो गई हिंदू, जसवंत सिंह था, तो उसने कहा भाई आज दिन तक जो हमारे इस्लाम का विरोध कर रहा था, उस विचारधारा को जो मानने वाला था, वो जो दरवाजा वो टूट गया। तो याद रखना भाई ये स्टेटमेंट किसका है? तो औरंगजेब का। किसकी मृत्यु पे कहा गया था? जसवंत सिंह। और मतलब कितना उसने विरोध किया होगा, कहते हैं जसवंत सिंह जब तक जिंदा रहा था उसने औरंगजेब को जजिया करने लगाने दिया था। मैंने दिन जजिया पहले ही आपको बताया था। और जसवंत सिंह के मरते अगले साल 1679 में औरंगजेब जजिया लगा देता, तो उसकी मृत्यु पर औरंगजेब खूब ही राजी हुआ था। फिर दूसरा राजी होने का कारण कहते हैं कि जब जसवंत सिंह मरा था तब इसके बेटे नहीं थे, इसके बाकी बेटे पहले इसके जीवन काल में मर गए थे, इसलिए औरंगजेब को लगा कि यस मजा आ गया, और अब मैं इसके मरने के बाद में jodhpur को खालसा कर दूंगा या jodhpur पे कब्जा कर लूंगा। तो काबुल के अंदर वहीं मारे गए थे, वहीं जसवंत सिंह की मृत्यु हुई थी। और एक बात सुन, कहते हैं कि जब ये वहां काबुल के अंदर रहता था तो वहां पे अनार बहुत अच्छे हुआ करते थे, तो वहां से जसवंत सिंह अनार के बीज लेके आया था और पोमेग्रेनेट, और उसकी jodhpur के अंदर बाकायदा बगीचा लगवाया था, कागा उद्यान। कागा जो बगीचा है, कागा गार्डन जो है, वहां पे अनार लगवाए गए थे। तो ये काबुल से ही लाया था वो अनार। चतराजी गहलोत नाम करके कारीगर थे जिनके नेतृत्व में अनार वहां पर लगाए गए थे। तो ये भी याद रखना कि jodhpur में अनार किस राजा ने लगवाए थे, तो जसवंत सिंह ने लगवाए थे। कहां पर लगवाए थे? तो कागा में। वो बीज वगैरह कहां से लाए थे? तो काबुल से। तो आज जब बाड़मेर के अंदर और अनार के बगीचे, अनार के खेत हम लहलहाते हुए देखते हैं, तो हमें उस राजा को भी याद करना चाहिए जो आज से कई शताब्दियों पहले इन सब की शुरुआत कर चुका था। काबुल से चतराजी गहलोत के नेतृत्व में अनार के बीज लाके उनको jodhpur के कागा उद्यान के अंदर लगा चुका था। फिर बढ़ते हैं आगे आगे फिर जसवंत सिंह की वहां मृत्यु हो गई। विद्वान आदमी था, पुस्तकें लिखी थी जसवंत सिंह ने कई, जैसे कौन कौन सी किताबें याद रखना भाई, आनंद विलास, भाषा भूषण, प्रबोध चंद्रोदय, एप्रोक्स सिद्धांत, ये पुस्तक है भाई, याद रखना कौन कौन सी है, कौन कौन सी है? आनंद विलास, भाषा भूषण, प्रबोध चंद्रोदय, अपरोक्ष सिद्धांत। याद रखना, बोल बोल के देखोगे तभी याद होगी। आनंद विलास, भाषा भूषण, ये दो ज्यादा याद रखना, दो ये भी नीचे वाले पढ़ लेना। मेंस में कभी हो सकता है चारों पूछ ले, प्री में ज्यादातर संभावना इनकी पूछने की रहेगी आपसे ऑब्जेक्टिव एग्जाम के अंदर। आनंद विलास और भाषा भूषण के बारे में पूछा जा सकता है, ये भी याद रख लेना। प्रबोध चंद्रोदय और अपरोक्ष सिद्धांत भी थोड़ी थोड़ी याद रख लेना। फिर निर्माण कार्य क्या क्या करवाए, एक तो मैंने कागा वाला आप बता ही दिया आपको, कागा उद्यान इसी के द्वारा बनवाया गया था, इसमें अनार के बगीचे लगवाए गए थे। फिर इसकी जो रानी थी जसवंत दे, उसने वो आपके राई का बाग, राई का बाग महल बनवाया था। jodhpur में राई का बाग जो महल है वो इसकी रानी जसवंत दे ने बनवाया था। एक इसकी रानी और थी अतिरंग दे, उस अतिरंग दे ने एक तालाब बनवाया था। वो शेखावत थी खुद, इसलिए उसको शेखावत जी का तालाब भी कहा जाता है। रानी शेखावत थी इसलिए शेखावत जी का तालाब कह देते हैं। और साउथ में पोस्टिंग रही थी तो साउथ में औरंगाबाद के पास में इसने एक कस्बा बसाया था पूरा, जसवंतपुरा, जसवंतपुरा नाम का एक कस्बा बसाया था। तो ये याद रखना कि कागा उद्यान लगवाया, यहाँ पे अफगानिस्तान से अनार ला के लगवाए थे। राई का बाग महल बनवाया था इसकी रानी जसवंत दे ने। इसकी एक और रानी अतिरंग दे थी और अतिरंग दे ने यहाँ पर तालाब बनवाया था, इसे शेखावत जी का तालाब कहा जाता है। और एक ये बात याद रख लेना कि इसने साउथ में महाराष्ट्र में औरंगाबाद के पास में जसवंतपुरा नाम का एक कस्बा बसाया था। ये निर्माण कार्य भाई इनके किताबें याद रखना, आनंद विलास, भाषा भूषण, प्रबोध चंद्रोदय, अपरोक्ष सिद्धांत। और पढ़ते हैं आगे, दरबारी विद्वान पढ़ लेते हैं कौन कौन है। पहले दरबारी विद्वान है मुहणोत नैणसी, बहुत बड़ा नाम मुहणोत नैणसी। किताब लिखी हुई नैणसी ख्यात, नैणसी ख्यात। देखो एक अपने हिंदी में या संस्कृत में एक वर्ड होता है ख्याति, मैं इंग्लिश में बोलूं तो पॉपुलैरिटी, फेम जो होती है, लोकप्रियता जिसको हम कहते हैं, उसको ख्याति बोलते हैं। वे पुस्तकें जो राजाओं की लोकप्रियता, फेम, पॉपुलैरिटी, प्रसिद्धि को बढ़ाती है, उन किताबों को बोलते थे ख्यात। राजस्थान में पहली बार किसी ने ख्यात लिखी थी तो मुहणोत नैणसी ने लिखी थी, इसलिए किताब का नाम है नैणसी री ख्यात। और ध्यान देना, मुहणोत नैणसी में नैणसी नाम है, मुहणोत जाति। अपने राजस्थान में यह भी होता था, पहले जाति लिखते थे, बाद में नाम लिखा करते थे अक्सर। किताब नाम मिलेगा आपको बिट्ठू सुज्जा, इसका मतलब राइटर का नाम सुज्जा है, जाति उसकी बिट्ठू है। वैसे मुहणोत नैणसी तो नाम नैणसी है और जाति इसकी क्या है, मुहणोत। तो इसने कौन सी किताब लिखी थी, नैणसी री ख्यात, राजस्थान की प्रथम ख्यात है।
राजस्थान की प्रथम ख्यात। दूसरी एक किताब और लिखी थी, एक किताब है मारवाड़ रा परगनारी विगत। परगना मतलब तो हो गया क्षेत्र, राज्य, एरिया, स्टेट, जो आप बोलना चाहो वो परगना। विगत का मतलब होता है history. नहीं बोलते अपने विगत वर्ष जनसंख्या कितनी थी, विगत वर्ष उत्पादन कितना हुआ, तो विगत का मतलब history. तो अब बना हुआ मारवाड़ के राज्य क्या का इतिहास, तो मारवाड़ रा परगनारी विगत। अब इसमें क्या बताया परगना, और इसमें खूब सारी चीजें हैं। इसमें यह भी बताया हुआ है कि हमारे परगने के अंदर, हमारे राज्य के अंदर किस जाति के लोग रहते हैं, कितने कितने लोग रहते हैं, कौन कौन सी फसलें उगाते हैं वो लोग, कौन कौन से अधिकारी है, उनकी पोस्टिंग कहाँ कहाँ कर रखी है, उनको तनख्वाहें कितनी कितनी मिलती है, सब चीजें एक एक मेंशन की हुई है। मतलब एक तरीके से ये मारवाड़ रियासत का आर्थिक और सामाजिक इतिहास है, इकोनॉमिक और सोशल जो history होती है वो है। अधिकारियों के बारे में, सबके बारे में वर्णन है, इसलिए एक नाम पड़ा इस किताब का, मारवाड़ का गजट। क्या बोलते हैं इस बुक को? मारवाड़ का गजट। गजट क्या होता है? राजपत्र हिंदी में बोले तो, कि प्रत्येक सरकार हर साल एक लेटर जारी करती है जिसमें अपने अधिकारियों के बारे में बताती है, उसको बोलते हैं गजट। देखो आप छोटे थे तो कभी ये काम पड़ा होगा आपका, आजकल तो नहीं पड़ता। जब अपने कहते थे कि कोई फॉर्म भरना है किसी भी एग्जाम का, तो कहते गेजिटेड ऑफिसर के साइन करवा के लाओ। तो गेजिटेड ऑफिसर कौन होता है? तो हमने कहते फर्स्ट ग्रेड अधिकारी। गेजिटेड ऑफिसर का मतलब होता है वह अधिकारी जिसका नाम गजट के अंदर आता है, राजपत्रित अधिकारी जिसका नाम राजपत्र में आता है। तो जैसे उसमें अधिकारियों का नाम थे, वैसे इस किताब में मारवाड़ रा परगनारी विगत इस किताब में भी है, इसलिए इसको एक नाम और दिया गया है मारवाड़ का गजट। मैंने बताया इसमें ये जानकारियां हैं कि किस जाति के कितने कितने लोग रहते हैं। तो सबसे पहले यदि कहीं पे जनगणना की, भाई इसका मतलब लोग गिने होंगे, पॉपुलेशन सेंसस की जानकारी किसी किताब के अंदर मिलती है तो मारवाड़ रा परगनारी विगत। कोई आदमी ये जानकारी देता है तो मुहणोत नैणसी है, तो याद रखना भाई नैणसी। और नैणसी कितना इंपॉर्टेंट रहा होगा कि अपने राजस्थान के एक बहुत अच्छे इतिहासकार हुए मुंशी देवी प्रसाद। मुंशी जी कहते हैं कि भाई जिस प्रकार अकबर के दरबार में अबुल फजल था, उसी प्रकार हमारे राजस्थान में नैणसी जी हुए, तो नैणसी को राजपूताने का अबुल फजल कहा जाता है। तो याद रखना, कोई पूछे कि राजपूताने का अबुल फजल कौन है, तो मुहणोत नैणसी। किसके दरबार में था? तो जसवंत सिंह। ऐसा कौन कहता है उसे रा, राजपूताने का अबुल फजल? तो मुंशी देवी प्रसाद ने। कौन कौन सी किताबें? तो नैणसी री ख्यात और मारवाड़ रा परगनारी विगत। नैणसी री ख्यात जो है वो राजस्थान की पहली ख्यात है। मारवाड़ रा परगनारी विगत जो है उसका एक नाम और है और उसको क्या कहते हैं? तो उसको मारवाड़ का गजट कहते हैं। पॉपुलेशन सेंसस की हमें जानकारी मिलती है वहां से। अंतिम दिन बहुत बुरे आए भाई। मुहणोत नैणसी वैसे jodhpur के दीवान बने थे, दीवान बहुत बड़ी पोस्ट हुआ करती थी, लेकिन बाद में जसवंत सिंह जी से कर्जा लिया हुआ था, कर्जा चुका नहीं पाए थे, इसलिए नैणसी को और नैणसी के एक भाई और थे सुंदरदास।
इन दोनों को जसवंत सिंह ने गिरफ़्तार कर लिया था, जेल के अंदर डाल दिया था और जेल में जाके सोचा कि यार क्या दिन है, कभी अपने पूरे jodhpur के दीवान हुआ करते थे और आज अपने को गिरफ़्तार करके यहाँ पे रखा हुआ है। इस बात पे बंदे को बहुत ज़्यादा शर्म आई और उन्होंने जेल के अंदर सुसाइड कर लिया था। तो अपने भाई के साथ मिलके नैणसी और सुंदरदास दोनों ने जेल में आत्महत्या कर ली थी, जेल में सुसाइड कर लिया था उन्होंने। तो याद रखना भाई इस बात को कि राजस्थान के कौन से लेखक ने जेल में आत्महत्या कर ली थी, तो मोहनोत नैणसी, अपने कौन से भाई के साथ, तो सुंदरदास के साथ। तो नैणसी की सारी बातें याद रह जाएगी। और कहते हैं कि भाई कर्नल टोड जब अपने राजस्थान की history लिख रहे थे तो उनको नैणसी की ख्यात मिली नहीं थी। यदि कर्नल टोड को नैणसी की ख्यात मिल जाती तो राजस्थान की history में इतनी गलतियाँ नहीं होती। कि टोड की जो बुक है उसके अंदर खूब सारी कमियाँ मिलती है, खूब सारी गलतियाँ मिलती है, तो नैणसी की ख्यात नहीं मिली थी, इसलिए उसने इधर उधर दूसरी किताबों से लिखा, दूसरों में इतना एक्यूरेट नहीं है जितना कि नैणसी की ख्यात के अंदर लिखा हुआ है। तो इस बात को भी दिमाग में रखना। फिर इसके बाद आगे आगे कौन कौन से, नरहरिदास एक राइटर है, किताब का नाम है अवतार चरित्र। वैसे तो खूब सारी लिखी थी पर ये एक याद रखना, अवतार चरित्र नाम की बुक थी। एक नवीन कवि, नवीन कवि और नवीन कवि की एक बुक है नेह निधान, ये भी याद रखना भाई। और थे दो एक और थे, इसमें नाम नहीं लिखे हुए, मैं लिख देता हूं। सूरत मिश्र एक विद्वान थे, बनारसी दास एक विद्वान थे, पर इनकी दो तीन की तो किताबें याद रख लेना। मोहनोत नैणसी की मैंने बताई दी थी, लो वापस लिख देता हूं इधर ताकि आपके याद रहे। नैणसी री ख्यात और मारवाड़ रा परगनारी विगत या मारवाड़ का गजट, और नरहरिदास की कौन सी तो अवतार चरित्र, और नवीन कवि की कौन सी तो नेह निधान। ये सब जसवंत सिंह जी की बातें हैं भाई, जसवंत सिंह जी के बारे में बताया हुआ है। चलो आगे पढ़ लेते हैं इससे बाद आगे। ये भाई अगले राजा गलती से लिख दिए गए यहाँ पे, ये अजीत सिंह बनाने में गलती हो गई कोई, और ये इसका सन आप चेंज कर लेना, सोलह सौ उन्यासी से सत्रह सौ चौरासी की मृत्यु हुई। मैंने अभी आपको बात बताई कि जसवंत सिंह की मृत्यु के समय और जसवंत सिंह की औलाद नहीं थी कोई, जसवंत सिंह के कोई बच्चे नहीं थे, इसलिए बड़ा राजी हुआ था औरंगजेब। पर कहते हैं उसकी मृत्यु के बाद बारह दिन के अंदर अंदर ही उसके दो रानियों के दो बेटे हुए। एक बेटे का नाम रखा गया था अजीत सिंह और एक बेटे का नाम रखा गया था दलथम्बन।
अजीत सिंह और दलथम्बन नाम के दो बेटे हुए। जसवंत सिंह के साथ में जो भी कर्मचारी थे, वो कर्मचारी उनको लेके और वापस आ रहे थे, रानियों को और बच्चों को लेके आ रहे थे। jodhpur चलते हैं वापस, jodhpur जाके, और जो भी बच्चा है, अजीत सिंह बड़ा था, अजीत सिंह को राजा बनाते हैं वहां पर जाके। जब ये आ रहे थे तो लाहौर तक पहुंचे, इतने में औरंगजेब को सूचना मिली कि आप तो राजी हो रहे हो फालतू, जसवंत सिंह के तो दो बेटे हैं, अजीत सिंह और दलथम्बन, और वो लोग लाहौर तक तो आ गए, वो jodhpur जा रहे हैं। जसवंत सिंह के जो प्रमुख मंत्री थे दुर्गादास rathore थे, आपने नाम सुना होगा। दुर्गादास rathore उन बच्चों को, रानियों को लेके आ रहे थे। कहते हैं औरंगजेब ने जब ये समाचार सुना तो औरंगजेब कहता है कि बंदा सोचता कुछ और है पर खुदा करता कुछ और ही है। मैंने सोचा था यार बेटा बेटा नहीं है, खालसा कर दूंगा, पर खुदा चाहता नहीं है। पर फिर भी औरंगजेब ने अपनी चालें चली और औरंगजेब ने दुर्गादास के पास मैसेज करवाया कि दुर्गादास जी आप पहले बच्चों को रानियों को लेकर दिल्ली आ जाओ, बैठ के बातचीत करते हैं, राजा बनाते हैं यहाँ पे बच्चे को, फिर हम भेज देंगे आपको। कहते हैं दुर्गादास रानियों को और अपने साथ में जो भी सेना थी उसको, बच्चों को लेके दिल्ली चले गए। औरंगजेब के पास गए कि हाँ साहब आ गए। कहा एक बार तो रुको, रेस्ट वेस्ट करो। दिल्ली में एक रूप सिंह rathore की हवेली थी, किशनगढ़ के राजा थे रूप सिंह, तो इनकी हवेली हुआ करती थी। रूप सिंह rathore की हवेली थी, और कहा कि रूप सिंह rathore की हवेली के अंदर रुक जाओ जाके। ये सारे रुक गए भाई, रूप सिंह rathore की हवेली में जाके रुक गए। वहां जाने के बाद में इन सबको गिरफ्तार कर लिया गया और गिरफ्तार करके औरंगजेब ने कहा कि अब तो अजीत सिंह को मुसलमान बनाओ तब तो मैं छोड़ दूं, वरना तो मैं छोड़ूंगा ही नहीं, मैं तो आपको यहीं रखूंगा, मार दूंगा सबको। इनको लगा यार ये तो गलत है, इनका जब मुसलमान तो नहीं बनाएंगे, उसने मुसलमान नहीं बनाओ तो मारूंगा मैं यहाँ पे। दुर्गादास को लगा पार नहीं पड़ेगी। फिर ऐसी कहानियां हैं कि दुर्गादास rathore, मुकुंददास खिंची, ये दो बंदे थे। मुकुंददास खिंची इनका पूरा नाम, ये दुर्गादास rathore. और इन्होंने प्लानिंग की और प्लानिंग करके गोरा नाम की एक महिला थी, उस गोरा नाम की महिला को और साथ में लिया और एक बच्चा को दूसरा एक बच्चा लेके आए, उसको तो वहां पर रख दिया और अजीत सिंह को लेके वहां से निकल जाते हैं। कहानियां और है कि एक सपेरा था और उस, उसको एक किसी सैनिक को सपेरे का वेशभूषा बना के भेजे। कहते मुकुंददास जी गए थे सपेरा बन के और बाहर जो औरंगजेब के सैनिक खड़े थे उनको सांप वाप दिखाना शुरू किया, तो औरंगजेब के जो सिक्योरिटी गार्ड बाहर खड़े थे उनका ध्यान तो उधर चला गया, इतने में ये लोग वहां से लेके निकल गए थे। और जब तक औरंगजेब को पता चलता कि वो अजीत सिंह को लेकर निकल गए, उसकी सेना आती, तब तक इनकी सेना बीच बीच में खड़ी की हुई थी, उन्होंने मुकाबला किया, लेकिन दुर्गादास सर उनको लेके यहाँ तक आ जाते हैं। कहानियां ये भी थी कि दलथम्बन बीच के अंदर ही मारा जाता है, रानियों को बीच में रानियां लड़ती हुई मारी गई थी। कोई कहता है कि दुर्गादास ने, इन्होंने इनको जब लगा कि रानियां दुश्मन के हाथ पड़ सकती है तो इन्होंने रानियों को काट दिया, तो उन्होंने कहा भाई हमें मार दीजिए, बच्चे को आप यहाँ से लेके जाइए। फाइनली दुर्गादास ने अजीत सिंह को कुल मिला के मारवाड़ तक लाने के अंदर सक्षम हो जाते हैं यहाँ पे। और कहते हैं अजीत सिंह को मारवाड़ इस गोरा नाम की महिला की मदद से लेके आए थे, इसलिए गोरा मारवाड़ की पन्ना दहाय है। कि जिस प्रकार मेवाड़ में पन्ना दहाय ने उदय सिंह की रक्षा की थी, उसी प्रकार गोरा धाय ने अजीत सिंह की रक्षा की थी, इसलिए इन्हें मारवाड़ के पन्ना धाय कहा जाता है। जैसे अपना राष्ट्रगान जनगणमन है, ऐसे उस समय जो मारवाड़ देश हुआ करता था उसका राष्ट्रगान हुआ करता था धूसो। वैसे धूसो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, एक गीत था धूसो बाजा रे मारवाड़ को धूसो बाजा रे। उस धूसो वाले गीत के अंदर बाकायदा गोरा का नाम लिया जाता है, गोरा को याद किया जाता है कि भाई उसकी वजह से हमारा राजा बचा था। और इन गोरा धाई की छतरी है बाकायदा jodhpur के अंदर छतरी बनी हुई है। तो गोरा धाई के बारे में दोनों तीनों बातें याद रखना कि दिल्ली से अजीत सिंह को लाने में मदद करने वाली महिला कौन थी, तो गोरा धाय, इसलिए उनको क्या कहा जाता है, तो मारवाड़ की पन्ना धाय। मारवाड़ के कौन से गीत में उनका नाम लिया जाता है, तो धूसो। उनकी छतरी कहां पर बनी हुई है, तो jodhpur के अंदर उनकी छतरी बनी हुई है। दोनों तीनों बातें याद रखना, किस किस की मदद से क्या क्या लेके आए थे। अजीत सिंह यहाँ पे लेके आए, लाने के बाद में सिरोही के अंदर एक गांव पड़ता है कालिंद्री, उस कालिंद्री गांव में जयदेव पुरोहित नाम करके एक बंदा था और उस जयदेव पुरोहित के घर पे रख दिया। जयदेव पुरोहित के घर पर रखा गया था, भाई यहां पर इसको रखो। और काफी जब बड़े हो गए थे, आठ साल का जब अजीत सिंह हो गया था, तब कहते हैं प्रकट रूप के अंदर लेके आए थे, जनता के सामने लेके आए थे, तब तक उसको वहीं पे जयदेव पुरोहित के घर पर ही रखा गया था। और लोगों को कह दिया भाई, उनको कह दिया भाई लोग कोई पूछे तो कह देना हमारा ही बच्चा है, पहले ननियाल थे, अब इसको लेके आए हम तो। तो वो याद रखना कि अजीत सिंह को कहाँ पे रखा गया, तो सिरोही के कालिंद्री गांव के अंदर रखा गया था। और किसके पास रखा गया था, तो जयदेव पुरोहित के घर पर रखा गया था। और कौन कौन मुख्य भूमिका में थे, दुर्गादास rathore, मुकुंददास खींची, गोरा, ये सब बातें याद रख लेना। दिल्ली में रूप सिंह rathore की हवेली में इनको नजरबंद करने की कोशिश की गई थी। और सुन, कहते हैं वहां से जब ये भाग के आ गए थे, औरंगजेब को जब पता चला कि जब भाग गए फाइनली, तो औरंगजेब तमतमाया। औरंगजेब को लगा यार जनता के सामने बेइज्जती हो जाएगी, तो औरंगजेब ने जनता को ये कहा कि नहीं भाई, वो तो जिस बच्चे को ले गए वो अजीत सिंह है ही नहीं, अजीत सिंह तो पहले से मेरे पास है और मैं इस बच्चे को मुसलमान बना रहा हूं और मुसलमान बना के इसका नाम रख देते हैं मुहम्मदी राज। तो औरंगजेब ने नकली अजीत सिंह का नाम बदलकर क्या कर दिया था, मुहम्मदी राज। और औरंगजेब की खुद की एक बेटी थी जेबुनिसा, और उसने कहा आज से मेरी बेटी संभालेगी इसको, जेबुनिसा संभालेगी। तो संभालने के लिए किसको दे दिया गया था, जेबुनिसा को। तो ये याद भी रखना कि औरंगजेब ने नकली अजीत सिंह का नाम बदलकर क्या कर दिया था, मुहम्मदी राज, और उसे किसको सौंप दिया था, अपनी बेटी जेबुनिसा को सौंप दिया था। तो जसवंत सिंह के दो बेटे हुए, अजीत सिंह और दलथम्बन। औरंगजेब इनको दिल्ली में रूप सिंह rathore की हवेली में नजरबंद कर लेता है। दुर्गादास rathore, मुकुंददास खिंची गोरा नाम की महिला की सहायता से लेकर मारवाड़ आते हैं। गोरा को मारवाड़ के पन्नाधाय कहते हैं, दूसरों में नाम लिया जाता है। jodhpur के अंदर इसकी छतरी बनी हुई है। औरंगजेब ने नकली अजीत सिंह का नाम बदलकर मोहम्मदी राज रखा और अपनी बेटी जेबुनिसा को दे दिया था। और असली जो अजीत सिंह था उसको दुर्गादास सिरोही के कालिंद्री गांव में जयदेव पुरोहित के घर पर रखते हैं। ये सारी बातें याद रखने वाली सी। फिर आगे बढ़ते हैं। देखो अब यहाँ पे लेके तो आगे, फिर मैंने एक दिन आपको बात बताई थी कि अब यहाँ पे सहायता कौन करे, तो मेवाड़ के राणा जी हुआ करते थे राज सिंह, और राज सिंह जी ने कहा भाई ठीक है, वो औरंगजेब से पंगे ले ही रहे थे उन दिनों के, उन्होंने अजीत सिंह की सहायता की। मैंने और आपको बीच में राठौड़ सिसोदिया गठबंधन बताया था, तो राज सिंह द्वारा दुर्गादास राठौड़ को मदद देना या राज सिंह द्वारा अजीत सिंह को मदद देना, किसके खिलाफ, तो मुगलों के खिलाफ या औरंगजेब के खिलाफ, उसको हम राठौड़ सिसोदिया एग्रीमेंट कहते हैं या राठौड़ सिसोदिया गठबंधन कहते हैं उसको। पर इन राज सिंह को दुर्गादास, अजीत सिंह तो बच्चा, अजीत सिंह तो वहां रहता भाई कालिंद्री में, दुर्गादास संभाल रहे थे। राज सिंह और दुर्गादास को लगा ऐसे अकेले तो पार नहीं पड़ेगी, इसलिए कहते हैं औरंगजेब का एक बेटा था अकबर, वो उसकी अपने राजस्थान में पोस्टिंग थी और उसको पटाया, उसको पटाकर तेरे पापा का तो हो गया दिमाग खराब और तेरे पापा तो हिंदुओं के खिलाफ हो रखे, तेरे दादाजी ने परदादाजी ने जो हमारे साथ में मिलकर राज करने की नीति अपनाई थी उसके उल्टे हो रहे हैं और तुम्हारा राज जाएगा, तू यदि मुगलों का राज बचाना चाहता है तो अपने पिताजी के खिलाफ बगावत कर दे। तो कहते हैं अकबर औरंगजेब का बेटा है जो दुर्गादास और राज सिंह के कहने पर बगावत कर देता है। दुर्गादास और राज सिंह के कहने पर इसने बगावत कर दी थी। कहते हैं औरंगजेब ने, जब औरंगजेब को पता चला पहले कि राठौड़ सिसोदिया गठबंधन बन गया है, तो औरंगजेब ने इनको गठबंधन तोड़ने वगैरह कोशिश की थी, औरंगजेब ने इनके खिलाफ सेना भी भेजी थी। एक तो ये भी याद रखना कि इस गठबंधन के खिलाफ 1680 में औरंगजेब ने एक युद्ध लड़ा था, देबारी का युद्ध। हालांकि देबारी का युद्ध औरंगजेब जीत गया था, लेकिन वो इनके गठबंधन को नहीं तोड़ पाया था। तो याद रखना, एक बार मुझे याद है क्वेश्चन पूछा हुआ था कि कौन से स्थान पर औरंगजेब ने मेवाड़ तथा मारवाड़ की संयुक्त सेना को हरा दिया था या राठौड़ और सिसोदियों की संयुक्त सेना को हरा दिया था, तो उदयपुर में देबारी नाम की जगह पड़ती है जहां पे हराया गया था। युद्ध कब हुआ था? 1680। जब इनको लगा यार अकेले पार नहीं पड़ेगी, तो इन्होंने औरंगजेब के बेटे अकबर से विद्रोह करवा दिया कि अकबर तो विद्रोह कर दे, और कहते हैं अकबर विद्रोह कर देता है। हालांकि इस विद्रोह के थोड़े दिन बाद में राज सिंह जी की डेथ हो गई थी, खुद की डेथ हो जाती है। तो राज सिंह का बेटा था जय सिंह, जय सिंह गठबंधन के अंदर शामिल हो जाता है और ये लोग बाकायदा अकबर को बादशाह घोषित कर देते हैं। 1 जनवरी 1681 को पाली में अपने एक जगह पड़ती है नाडोल, या नाडोल के अंदर और जैसे आपके अकबर को बादशाह घोषित किया गया था, ये याद रखना, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। जय सिंह ने, दुर्गादास ने, इन्होंने मिलकर बादशाह घोषित कर दिया था, बादशाह डिक्लेयर कर दिया था। अब औरंगजेब ऑर्डर लगा, औरंगजेब को लगा यार मरवा दिया फालतू के अंदर। अब औरंगजेब ने इनको तोड़ने शुरू किए वापस।
और कहते हैं कि औरंगज़ेब ने इनको, दुर्गादास को, जय सिंह को और अकबर के खिलाफ षड्यंत्र रचने शुरू किए। ये कैंप डाल के यहाँ पे पड़े हुए थे नाडोल के आसपास में, दुर्गादास की सेना, जय सिंह की सेना और आपके उधर अकबर की सेना। और कहते हैं औरंगज़ेब ने एक लेटर भिजवाया, दुर्गादास के पास में एक बंदा भेजा। लेटर क्या भेजा? तहवुर खान नाम का एक आदमी था जो अकबर की तरफ़ था पहले, और औरंगज़ेब ने उसके पास पहले मैसेज किया कि यदि तू चुपचाप मेरी तरफ़ आ गया ठीक है, वरना तेरे बीवी बच्चों को नीलाम करूँगा मैं। तो बेचारा तहवुर खान डर के उधर चला गया। तहवुर खान चला गया तो उसने अब तहवुर खान को औरंगज़ेब ने वापस कहा अब तू दुर्गादास को तोड़ जाके। और कहते हैं तहवुर खान दुर्गादास के पास आया, दुर्गादास को उसने आगे कहा कि दुर्गादास जी अब आप लड़ाई छोड़ दो, क्योंकि अकबर और औरंगज़ेब दोनों आपस में मिल गए। और उसने एक लेटर और दिखाया कि देखो ये लेटर आया है अकबर के पास देने के लिए, और उस लेटर में लिखा हुआ था, औरंगज़ेब लिखता है जैसे कि शाबाश मेरे बेटे अकबर, मैं तो मेवाड़ और मारवाड़ दोनों को अलग अलग हराना चाहता था, तू तो दोनों को एक साथ ही मेरे पास लेके आ रहा है, शाबाश बहुत अच्छी बात। और दुर्गादास ने कहा नहीं यार ये नहीं हो सकता ना, अकबर तो हमारे साथ ही रहेगा। एक बार पूछ के देख लो अकबर से। कहते हैं दुर्गादास अकबर के डेरे पर गया, तहवूर खान उधर जो डेरे का बाहर गेट कीपर था उसको कह के आया था कि दुर्गादास ये इनके प्रकार किसी भी सूरत में अकबर से मिलना नहीं चाहिए। रात का टाइम था, जैसे दुर्गादास जी उसके पास गए गेट कीपर को जाके कहो अकबर से मिलना है, उसने कहा नहीं नहीं शहजादा कह के सोया था सर दर्द कर रहा है, रात को किसी से मिलूँगा नहीं। अरे क्या जाके क्या दुर्गादास आया है, अरे आपके लिए तो स्पेशल कहा था कि दुर्गादास जी कहना जो भी बात करनी है सुबह करेंगे। और दुर्गादास जी के मन में शंका हुई, उनको लगा कि यार षड्यंत्र है अपने खिलाफ। और कहते हैं दुर्गादास जी जो भी मारवाड़ वाले rathore थे वो रातों रात अपनी सेना लेके यहाँ से वापस चले गए थे। और इधर मेवाड़ वाले जय सिंह रिया अपनी सेना लेके निकल गए। अकबर बेचारा सुबह अकेला ही बचा, तीन सौ एक फौजी बचे अकबर के पास कुली। अकबर को जब षड्यंत्र का पता चला, अकबर दुर्गादास के पीछे भागा। दुर्गादास को इनको भी पता चल गया कि यार अपने षड्यंत्र हो गया, फंस गए उसमें, ट्रैप हो गए थे। वापस अकबर की सहायता की, अकबर को अपने कब्जे के अंदर लिया, अकबर को अपने पास लिया। लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। औरंगज़ेब अपनी चालें चल चुका था। औरंगज़ेब ने अब दूसरी चाल चली। उसने मेवाड़ वाले जय सिंह से बात की कि तू मेरे साथ संधि कर ले, अपने लड़ाई बंद कर देते हैं, मैं तेरे को ये तीन जो आप मैंने दिन बताया था आपको, पूर्व बदनौर और मांडल, ये तीन इलाके मेरे को दे दे, मैं तेरे क्षेत्र में जजिया नहीं लगाऊँगा। जय सिंह खुद भी लड़ाइयों से तंग आ चुका था और जय सिंह ने लड़ाई बंद कर दी। मेवाड़ वाले गठबंधन से अलग हो गए, जय सिंह अलग हो गए गठबंधन से। अब केवल बचे तो बचे दुर्गादास और अकबर। दुर्गादास जी को लगा यहाँ पर पार नहीं पड़ेगी, इसलिए उन्होंने अकबर को आगे देख यहाँ तो पार पड़नी नहीं है, चल अपने दोनों यहाँ से साउथ में चलते हैं। और दुर्गादास जी यहाँ से उसको निकालते हुए साउथ ले, कहते हैं मात्र 500 घुड़सवारों के साथ, जगह जगह मुगलों के थाने, जगह जगह मुगलों के कब्जे, सारे कब्जे और थाने तोड़ते हुए।
सारे यूँ सिग्नल तोड़ ताड़ के बंदा वहाँ पे साउथ में चला गया था और साउथ में शिवाजी के बेटे संभाजी राज कर रहे थे। और संभाजी को जाके कहा कि साहब अकबर को शरण दो, और संभाजी ने शरण दे दी थी। दुर्गादास rathore वहाँ पर संभाजी के पास अकबर को लेकर नौ साल तक रहे थे। और जैसे ही औरंगज़ेब को पता चला कि साहब संभाजी के पास चले गए हैं, औरंगज़ेब उस दिन राजस्थान वाले पंगे सारे खत्म करके उधर जाता है, दक्षिण भारत के अंदर जाता है। और उसके बाद औरंगज़ेब कभी दक्षिण भारत से वापस लौट के नहीं आ पाया था। उसके बाद वो दक्षिण भारत में लड़ा था, वहाँ की लड़ाई में इतना फंस गया था। हालाँकि नौ साल बाद में जब अकबर कौन लगा गया यार यहाँ भी पार नहीं पड़ रही, ढंग से हेल्प नहीं हो रही है, तो अकबर दुर्गादास को कहता है आप तो जाओ और मैं ईरान जा रहा हूँ, ईरान के राजा से सहायता लेके आऊँगा। और वो वहाँ से ईरान की तरफ़ निकल जाता है और ईरान के राजा के पास गया। ईरान के राजा ने कुछ दिन अपने पास रखा, फिर उसको मार दिया था। तो अकबर का बेचारे का अंत बहुत बुरा हुआ था। तो याद रखना कि अकबर किसके कहने पर विद्रोह कर देता है, तो राज सिंह और दुर्गादास के कहने पर विद्रोह कर देता है। औरंगज़ेब ने जो rathore सिसोदिया गठबंधन था मेवाड़ मारवाड़ का, इसके खिलाफ सोलह सौ अस्सी में देवारी का युद्ध किया था और औरंगज़ेब जीता था। फिर राज सिंह और दुर्गादास मिलके औरंगज़ेब के बेटे अकबर से विद्रोह करवा देते हैं और जब राज सिंह की मृत्यु हो जाती है तो उनका बेटा जय सिंह सहायता करता है और यह सब मिलके एक जनवरी सोलह सौ इक्यासी को नाडोल में अकबर को बादशाह घोषित कर देते हैं। लेकिन औरंगज़ेब के षड्यंत्र की वजह से गठबंधन टूट गया। अकबर को दुर्गादास rathore के साथ में दक्षिण भारत में संभाजी के पास जाना पड़ा। फिर अकबर यहाँ से ईरान के राजा के पास गया, ईरान के राजा द्वारा उसको मार दिया गया था। आगे बढ़ते हैं, देखो तो अकबर वाला विद्रोह याद रखना। देवारी युद्ध मैंने बताई दिया आपको सोलह सौ अस्सी, इसे जुड़ी हुई घटना थी इसलिए मेवाड़ प्लस मारवाड़ वर्सेज औरंगज़ेब, और जीता कौन था? तो औरंगज़ेब जीता था इस युद्ध के अंदर। ये दो चीज़ याद रखना। कहते हैं जब अकबर यहाँ से गया तो अकबर ने कहा दुर्गादास को भाई अपने तो साउथ चल लेंगे पर मेरे बच्चे, तो दुर्गादास जी ने कहा बच्चों को मेरे पास छोड़ जा, चिंता ही मत कर। तो उसके दो बेटा और बेटी दोनों थे, वो दुर्गादास जी के पास यहाँ रहे थे। बाड़मेर में गाँव पड़ता है जूना बाड़मेर, और वहाँ जूना बाड़मेर के अंदर एक बंदे थे जगन्नाथ रामचंदोत। उन जगन्नाथ रामचंदोत के घर पर इनको रखा गया था। दोनों बच्चों के नाम याद रखना भाई, ये कोई एग्ज़ाम में पूछ लेगा, गाँव वाम याद रहे नहीं रहे। बुलंद अख्तर और सफेदुनिसा औरंगज़ेब के पोते पोती है, अकबर के बेटे बेटी हैं, जिनका दुर्गादास rathore ने पालन पोषण करवाया था। इनको जूना बाड़मेर गाँव के अंदर जगन्नाथ रामचंदोत की अभिरक्षा में कस्टडी के अंदर वहाँ पर इनको रखा गया था। अजीत सिंह को रखा था सिरोही के कालिंद्री गाँव में जयदेव पुरोहित की कस्टडी में, और बुलंद अख्तर और सफीदुनिसा को रखा था जूना बाड़मेर राम ये सॉरी जगन्नाथ रामचंदोत के घर पर रखा गया था। औरंगज़ेब को कई साल बाद पता चला कि यार मेरे पोते पोती तो वहाँ दुर्गादास के पास ही, अकबर के साथ गए नहीं। तो उसने दुर्गादास को कहा इनको मुझे दे दे, तू इन पोते पोती को मुझे दे दे। उसने मना कर दिया नहीं इनको तो मैं नहीं दूँगा, मेरा दोस्त अकबर छोड़ के गया था, इनका पालन पोषण मैं करूँगा, तेरा क्या विश्वास। फिर फाइनली जब औरंगज़ेब की पार नहीं पड़ी तो औरंगज़ेब के दरबार में अपने मारवाड़ के एक राइटर हुआ करते थे ईश्वरदास नागर।
बहुत सी अच्छी सी किताब लिखी है इन्होंने औरंगज़ेब पे, फुतुहात आलमगिरी। फुतुहात आलमगिरी नाम की किताब लिखी है। मुगल मारवाड़ संबंधों का बहुत अच्छा सा वर्णन किया। वो ईश्वरदास जी जो नागर थे औरंगज़ेब के दरबार में थे, औरंगज़ेब उनको कहता है कि यार ये वाला तो काम करवाओ यार, मेरे पोते पोती तो वापस दिलवाओ। उसने दुर्गादास जी से बात की, दुर्गादास जी ने कहा मैं नहीं दूंगा। ये अपने बेटे को ही मारना चाहता था अकबर को, कल को पोते पोती को मार दे तो मैं अकबर को जाकर क्या जवाब दूंगा कि तू तेरे बच्चे मेरे पास छोड़ गया था मैंने मरवा दिए। ईश्वरदास जी ने कहा दुर्गादास जी आप तो मारवाड़ के आदमी और आप समझते हो, मूल से प्यारा ब्याज होता है, मूल धन जो प्रिंसिपल है उससे ज्यादा अच्छा इंटरेस्ट लगता है हमेशा, बेटे बेटी से भी ज्यादा अच्छे पोते पोती लगते हैं, इसलिए कुछ ही नहीं कहेगा, मैं गारंटी देता हूं यार, आप तो सौंप दो। और फाइनली ईश्वरदास जी के कहने पर दुर्गादास ने इन दोनों को वहां पर भेज दिया था। कहते जब ये गए बच्चे वहां पर तो औरंगज़ेब ने कहा कि एक मौलवी साहब लाओ, दोनों बच्चों को पहले मुसलमान बनाओ, दोनों बच्चों को कुरान सिखाओ, दोनों बच्चों को नमाज सिखाओ। और कहते हैं कि सफीतुन्निसा कहती है नहीं दादाजी, नमाज की कुरान की इनकी कोई जरूरत नहीं सीखने की, और हम मुसलमान ही हैं। औरंगज़ेब ने कहा कैसे हिंदू के घर में रह के हिंदू बन गए होंगे वहां पर, और नमाज और कुरान तुम्हारे कहां से आई? उनका कि एक मौलवी साहब दिल्ली आते थे, दिल्ली आके हमें सिखा के जाया करते थे। तो मौलवी साहब आते थे, कौन भेजता था मौलवी साहब, कहां से आते थे? दुर्गा बाबा। दुर्गा बाबा ने व्यवस्था करवाई थी हमारे लिए, नमाज की कुरान की सब सिखाया हुआ हमें तो। और औरंगज़ेब का यूं गला भराया, औरंगज़ेब लगा यार दुश्मन हो तो ये हो, क्या नैतिक चरित्रवान आदमी है वो, कितने मॉरल हाई होंगे उस आदमी की, मॉरलिटी हाई होगी उस आदमी की, कि दुश्मन के बच्चे जो विधर्मी हैं, दुश्मन के बच्चे जो अलग रिलीजन के हैं, उनके लिए भी उनकी रिलीजियस एजुकेशन की भी व्यवस्था उस आदमी के द्वारा करवाई गई थी। और वो यूं गड़गड़ा हो जाता है और पूछता है सफीतुन्निसा से कैसा है दुर्गादास, मेरे बारे में क्या क्या कहता है, गालियां तो नहीं निकालता मुझे, तो तुम्हें तंग तो नहीं करता था वो? तो बच्ची वापस कहती है कि नहीं, जब से मैं थोड़ी बड़ी हुई समझ पकड़ने लगी थी उसके बाद तो वो कभी मेरे आंखों के सामने नहीं आया, और हमेशा जब भी आता तो पर्दा तान के और मेरे से बातचीत किया करता था कि मैंने उसको कभी आमने सामने भी नहीं देखा, उसने दुश्मन के बच्चे की तरफ कभी आंख उठा के भी नहीं देखा कि किसी भी प्रकार की कोई बुरी नीयत की तो बहुत दूर की बात है। कि बाबो कहे पुकार तीन जाणू उनरो वेश, कारण की निज नैण स्यूं देखियो नहीं दुर्गेश। कि मैं तो बाबा कह के पुकारती थी, उसकी वेशभूषा मुझे याद नहीं है, छोटे तक आदमी देखी थी मैंने। कारण की निज नैण स्यूं, कारण यह है कि मैंने अपनी आंखों से देखियो नहीं दुर्गेश, मैंने उस दुर्गादास को अपनी आंखों से नहीं देखा। और औरंगज़ेब राजी होता है, औरंगज़ेब दुर्गादास के पास मैसेज करता है।
कि दुर्गा मैं तेरे से बेहद राजी हूं, तेरे को जो चाहिए, जो सबसे अच्छा लगता है वो मांग तू, मैं तुझे jodhpur का राजा बना दूंगा। तूने आज यार ये इतना बड़ा काम किया मेरे लिए। और दुर्गादास जी वापस उसको रिप्लाई करते हैं कि खग वालो और जग वालो और वालो मुरधर देश। वालो मतलब होता है प्रिय, खग मतलब तलवार, खग वालो जग वालो वालो मुरधर देश। मुझे तलवार अच्छी लगती है, संसार अच्छा लगता है, मरुधर का देश अच्छा लगता है। खग वालो जग वालो वालो मुरधर देश, श्याम धर्म वालो सदार नित वालो नरेश। कि मुझे ये श्याम का धर्म, ये हिंदू धर्म अच्छा लगता है, पर इन सबसे अच्छा मुझे मेरा नरेश अजीत सिंह लगता है। इसलिए हे जहां पना आलमगीर औरंगजेब, यदि अजीत सिंह को jodhpur का राज देना चाहता है तो स्वीकार है, इसके अलावा मुझे कुछ ही नहीं चाहिए। औरंगजेब ने कहा बस ये एक मुझे स्वीकार नहीं है, इसके अलावा तो कुछ भी मांग ले। एक किसी व्यक्ति का चरित्र देखिए आप, उस व्यक्ति का करेक्टर देखिए कि किसी व्यक्ति के पास में, खुद के पास में नौ कोटि मारवाड़ का राजा बनने की तमाम संभावनाएं मौजूद थी, लेकिन उसके बावजूद वो उस नाबालिग बच्चे के प्रति अपनी सारी की सारी इच्छाएं रखता है, उस नाबालिग बच्चे के प्रति अपनी सारी की सारी भावनाएं रखता है। और वो कहता है कि नहीं, जब जसवंत सिंह जी मरे थे तब कह के गए थे कि jodhpur का ध्यान तू रखना, कि जसवंत कयो जोए कोई घर रखवाड़ो दुर्गड़ो, साची किदी सोए आछी आसकरणवत। उस आसकरण के बेटे ने जसवंत सिंह की उस बात को यथास्थिति रखा कि एक दिन jodhpur की रक्षा वो करेगा, और उसने एक दिन तक रक्षा नहीं की थी, उसने jodhpur की तीस साल तक लड़ाई की। औरंगजेब से कितने साल लड़ा है वो? तीस साल। किस बात के लिए? केवल अजीत सिंह को राजा बनाने के लिए उसने तीस साल तक लड़ाई कर ली थी। मुझे याद है एक बार मेंस में सवाल था कि राठौड़ों का तीस वर्षीय संघर्ष कौन सा क्या था या क्या कहलाता है? तो राठौड़ों का तीस वर्षीय संघर्ष वो है जब दुर्गादास अजीत सिंह को राजा बनाने के लिए मुगलों से तीस साल तक लड़ गया था, मुगलों से तीस साल तक भिड़ गया। तो याद रखना भाई, वो बच्चे कौन थे जिनके टाइम में बात हुई थी? बुलंद अख्तर और सफीतुन्निसा थे। किसके कहने पर भेजे गए थे? ईश्वरदास नागर। उनकी किताब कौन सी है? तो फुतुहात आलमगीरी उनकी किताब है। ये तीस वर्षीय युद्ध आ गया, आ गया आपका। फाइनली सत्रह सौ सात में औरंगजेब मर जाता है और सत्रह सौ सात में औरंगजेब के मरने के बाद बहादुर शाह प्रथम राजा बनता है। और मैंने आपको कहा था कि सत्रह सौ आठ में देबारी समझौता होता है, पढ़ाया हुआ मेरा देबारी पैक्ट पुरानी क्लास के अंदर। और देबारी पैक्ट के बाद में अजीत सिंह मारवाड़ का राजा बनता है। तो अजीत सिंह को राजा बनाने के लिए सोलह सौ अठहत्तर से लेकर सत्रह सौ आठ तक दुर्गादास rathore के नेतृत्व में मुगलों के खिलाफ जो लड़ाई लड़ी गई थी उसको thirty years struggle of Rathore कहा जाता है, राठौड़ों का तीस वर्षीय युद्ध कहा जाता है। याद रखना, प्री में, मेंस में, इंटरव्यू में, सब में पूछा जाने वाला सवाल। मुझे तो याद है मीणा जी का बोर्ड था, मेरे से इंटरव्यू में ये सवाल था RAS वाले में कि तीस वर्षीय युद्ध क्या होता है। दो हज़ार दस के मेंस में ये सवाल था तीस वर्षीय युद्ध क्या होता है, कभी प्री में पूछ ले। तो ये कब से कब तक है वो देख लेना, किस लिए है वो देख लेना, किसके द्वारा लड़ा गया वो देख लेना, किसके खिलाफ लड़ा गया चेक कर लेंगे, सारी बातें आ जाएगी एक साथ।
इसके बाद में आगे देखते हैं क्या। फिर अजीत सिंह अजीत सिंह ने कौन कौन सी किताबें लिखी? अजीत सिंह की थोड़ी किताबें याद रख लेना आप। दुर्गा पाठ भाषा, निर्वाण रा दुआ, ये एक दो किताबों के नाम याद रख लेना, ये किताबें लिखी थी। तो ये अजीत सिंह अजीत सिंह विद्वान आदमी थे, ये पुस्तकें भी लिखी थी, दुर्गा पाठ भाषा लिखी थी उन्होंने, निर्वाण रा दुहा लिखी थी इन्होंने, और खूब सारी किताबें वैसे गुण सागर लिखी थी एक, दो तीन याद रहे तो भली बात नहीं। तो दुर्गा पाठ भाषा, निर्वाण रा दुआ और गुण सागर, ये अजीत सिंह की किताबें। फिर आगे पढ़ लेते हैं हम और और क्या क्या चीजें हैं इसमें। फिर दुर्गादास के बारे में देखो। अच्छा मैं थोड़ी सी बात और बता दूं आपको, आज अजीत सिंह की बात और बता देता हूं आपको। एक तो अजीत सिंह ने, चलो उसमें आगे बताऊंगा मैं, तो उस आगे वाले में थोड़ा ढंग से समझ में आएगी। दुर्गादास के बारे में पढ़ते हैं। देखो, दुर्गादास का जन्म हुआ था jodhpur के अंदर एक गांव पड़ता है सालवा, वहां पर जन्म हुआ था। पिताजी का, माताजी का नाम था नेत कंवर, पिताजी का नाम था आस्करण। कहते हैं आस्करण जी की तीन रानियां थी, नेत कंवर तीसरी रानी थे, लेकिन इस पत्नी से अपनी कम बनती थी, इसलिए उन्होंने जब भी बेटा हुआ, जैसे ही नेत कंवर के बेटा हुआ था दुर्गादास, दुर्गादास के होने के बाद में और उन्होंने माँ बेटे दोनों को अलग कर दिया था और इनको एक गांव दे दिया था, जागीर का एक गांव मिल गया था, गांव का नाम था लुणेवा, jodhpur में गांव पड़ता है, और वहां पर माँ बेटे रहा करते। तो दुर्गादास का जो बचपन था वो अपनी माता के पास ही बीता था, पिता का साया नहीं मिल पाया था। पिता अपनी दो रानियों के साथ अलग रहते थे, रहते वो तो कोई बात नहीं, बताते और नहीं थे कभी किसी को <coughs> कि भाई दुर्गादास मेरा बेटा है, मेरी एक ऐसी कोई रानी भी और। कहते हैं एक बार दुर्गादास लुणेवा गांव में अपने खेत के अंदर रखवाली कर रहे थे और पास से जसवंत सिंह के ऊंट निकल रहे थे। जसवंत सिंह jodhpur के राजा ऊंट निकल रहे थे और ऊंट को जो चराने वाले थे वो थोड़े पीछे रह गए थे, ऊंट खेत में घुस गए, नुकसान करने लगे। तो दुर्गादास ने लठ लिया, लठ लेके उनको निकालना शुरू किया, निकालना शुरू किया तो पीछे से वो ऊंट चराने वाले आ गए और उन्होंने आका, अरे मूर्ख ऐसे क्या कर रहा है, तू जानता नहीं किसके ऊंट है। दुर्गादास ने कहा भले लोगों किसी के हो, तुम चराने वाले तुम पीछे रह गए, मेरे खेत में घुस गए यार ये, और मेरे खेत का नुकसान कर दिया इन लोगों ने। उनका अब जबान और चलाता है, ये jodhpur महाराजा जसवंत सिंह जी के ऊंट है। दुर्गादास ने वापस कहा खेत जसवंत सिंह जी के बाप का नहीं, खेत मेरा है और मेरे खेत में घुसेंगे तो मैं तो इनको यूं ही निकालूंगा। उन लोगों को बड़ा गुस्सा है। भारत में ये एक बड़ी प्रॉब्लम है।
कि यदि किसी छोटे मोटे आदमी का हाथ ऊपर हो तो आदमी दूसरे को जीने नहीं देता। और उन्होंने कहा, तू जानता नहीं हम किसके आदमी, हम jodhpur महाराजा के आदमी, जसवंत सिंह जी के आदमी। दुर्गादास ने कहा, तुम अब किसी के होगे, मुझे इससे कोई मतलब नहीं, मैंने निकाल दिया। इस बात में थोड़ी तू तू में भी अभी थोड़ी झड़प हुई और कहते हैं दुर्गादास ने तलवार निकाली, एक आदमी को मार दिया। दूसरे वाले ने जैसे ही मरते हुए पहले को देखा तो दूसरे वाला तो भाग गया वहां से। जसवंत सिंह जी के पास आया और उसने जसवंत सिंह जी को कहा कि जसवंत सिंह जी ऐसे ऐसे हम तो रास्ते रास्ते जा रहे थे, एक लड़का खड़ा खड़ा आपको गालियां निकाल रहा था, हमने जाकर गालियां क्यों निकाल रहा था, तो एक आदमी को तो मार और दिया, मैं जैसे तैसे आया। जसवंत सिंह को बड़ा गुस्सा, मेरे राज्य में मुझे गालियां निकालने वाला कौन है, पकड़ के लाओ कौन है। दुर्गादास को पकड़ के लाए। दुर्गादास के जो पिताजी थे आसकरण जी, वो जसवंत सिंह के दरबार में ही थे, पास वाली सीट पे बैठते थे। उन्होंने देखते पहचान और लिया कि मेरे वाला है, लेकिन फिर भी बोले नहीं, चुपचाप ही बैठे रहे। उधर जसवंत सिंह ने पूछा, क्या नाम है तेरा? दुर्गादास rathore. पापा क्या नाम? कहा आपके जो पास बैठे हैं यही है। जसवंत सिंह ने उधर आसकरण की तरफ देखा तो आसकरण जी ने कहा साहब बेलखनी औलाद पैदा हो जाती है, ऐसी बेलखनी इसकी माँ है और ऐसा ये है, इसलिए मैं तो इनको साथ में रखता ही नहीं हूं, आपको जो जी में वैसी सजा दो। आप यदि कभी गांव के सरकारी स्कूलों में पढ़े हो, अब वाले बच्चे तो नहीं समझते, पुरानी पीढ़ी वालों से पूछना, घर वाले स्कूल वालों को कह के आते थे कि जो मर्जी आए वो सजा दे देना, और मास्टर जी उस दिन डंडे से पीट पीट के पीट पीट के बैठने और सोने लायक नहीं छोड़ते थे। वैसे आसकरण जी ने कहा जो जी में है वो सजा दो इसको। जसवंत सिंह ने पूछा, पहले पहले भाई पूछा जाए क्या गलती है क्या नहीं, बता क्या बात है। और उस लड़के ने सारी बात बताई दुर्गादास ने, ये ये मेरे साथ ये ये किया था, ये चीजें हुई थी। जसवंत सिंह लगा यार गलती नहीं है इस बच्चे की। और उन्होंने बातों बातों पूछा कि कल कैसे मारा था उस आदमी को, और दूसरे वाला पास ही खड़ा था, दुर्गादास की नजर उस पर थी पहले दिन से, वो गालियां निकाल के भागा हुआ था। कहते दुर्गादास ने तलवार निकाली और वहीं दूसरे आदमी को वहीं पे मार दिया। और जसवंत सिंह क्या राजी हुए। जसवंत सिंह अब तक की बातचीत में यह भी समझ गए थे गलती मेरे आदमी की, गलती इस लड़के की नहीं है। और जसवंत सिंह राजी इस बात से कि यार मेरी नजरों के सामने मेरे दरबार के अंदर लड़का कितना निर्भीक है, कितना नीडर है कि मेरे आदमी को मार देता है। और उसने कहा कि मिस्टर दुर्गादास आज से तुम मेरे पास वाली सीट पे बैठोगे। दुर्गादास के पापा को कहा कि आसकरण जी आज के बाद आप सामने जाके बैठोगे। और कहा आज के बाद दुर्गादास मेरा एकदम प्रमुख मंत्री। और तब उन्होंने वो कहा जसवंत कयो जोय कोई घर रखवाड़ो दुर्गड़ो, साची कीधी सोय आछी आसकरण वत। जसवंत कयो जोय ढूंढ कर जसवंत सिंह ने कहा घर रखवाड़ो दुर्गड़ो, कि इस दुर्ग की रक्षा कोई करेगा तो वो दुर्गादास करेगा। अच्छी कीधी सोय अच्छी आसकरण हुई, साची कीधी सोय अच्छी आसकरण हुई। और आसकरण के बेटे ने उस बात को सत्य साबित कर दिया था। अभी मैंने बताया कि तीस साल तक वो लड़ा था, केवल किस लिए कि मेरा राजा मुझे कह के गया है कि मेरे बेटे की रक्षा करनी है, मेरा राजा मुझे कह के गया है कि राज्य की रक्षा करनी है। स्वामी भक्ति का इतना बेहतरीन उदाहरण ना भूतो ना भविष्य है।
जब भी आप स्वामी भक्ति के लिए उदाहरण ढूंढोगे तो केवल दो, या तो पन्ना धाय या दूसरा दुर्गादास rathore मिलेगा। तीसरा उदाहरण बाद में चेतक है, जो मिनक नहीं है, पशु है। मनुष्यों में वो स्थान जो दुर्गादास और पन्ना धाय ने ग्रहण किया है, वो शायद ही कहीं पर इस प्रकार के कोई दूसरी चीजें मिलती होगी हमको। वो दुर्गादास जी थे भाई। फिर आगे तो फाइनली कहते हैं 1708 में अजीत सिंह जी यहाँ पे राजा बन गए। अजीत सिंह जी के राजा बनने के बाद और दुर्गादास जी के साथ बन्नी बंद भी। अब क्या था कि अजीत सिंह जब बच्चा था तब से संभालता कौन था jodhpur को? दुर्गादास। संधि करनी है तो कौन करेगा? दुर्गादास। कहीं लड़ाई करने जाना तो कौन जाएगा? दुर्गादास। अब अजीत सिंह जी राजा बन गए 1708 के देवारी पैक्ट के बाद, राजा वाली गद्दी पे बैठते हैं, दुर्गादास जी पास में बैठते हैं। लेकिन फिर भी कोई बंदा आता तो पहले बातचीत किससे करता? दुर्गादास। लोगों को आदत पड़ी हुई थी, पहले नमस्ते दुर्गादास को, फिर नमस्ते अजीत सिंह को। अजीत सिंह जी तंग हो गए और कहते हैं अजीत सिंह जी ने एक दिन दुर्गादास जी का, तो दुर्गादास जी अब आप मत आए दरबार में, आप बूढ़े हो गए, अब घर पे रहा करो, आराम किया करो। मैं जब भी आपको देखता हूं तो मुझे मेरे संघर्ष के दिन याद आ जाते हैं। दुर्गादास जी इन बातों को समझ नहीं पाए और दुर्गादास जी दिल्ली दरबार में आ जाया करते थे। पर कहते हैं एक दिन अजीत सिंह जी ने उनके घर पर एक बंदा भेजा। दुर्गादास जी सो रहे थे, उठे, बंदा आगे तैयार था। बताओ भाई, क्या अजीत सिंह जी ने आपके लिए मतीरा भेजा है, मतीरो भेजा है। दुर्गादास जी इसका मतलब समझ रहे थे, वो सिंबल था एक, मती रो, मत रहो, यहां मत रहो, अब अब मुझे मत दिखो यहां से। दुर्गादास जी कुछ भी नहीं बोले, चुपचाप। जब भी किसी व्यक्ति को देश निकाला दिया जाता था, डिपोर्ट किया जाता था, काले कपड़े पहने, काला घोड़ा लिया और मारवाड़ की सीमा से निकलकर मेवाड़ चले गए थे। मेवाड़ में अमर सिंह सेकंड राजा हुआ करते थे। उधर अमर सिंह सेकंड के पास में चले गए। उन्होंने उनको बाद में एक तो विजयपुर की जागीर दे दी थी और एक रामपुरा की जागीर दे दी थी। ये दो जगह दे दी थी। बाद में दुर्गादास जी वहीं रहे थे। किसी आदमी का आप स्वामी भक्ति का चरम देखिए कि जब उस व्यक्ति को कहा गया कि जिस राजा को तूने बनाया है, जिस राज्य को तूने बचाया, उस राज्य को छोड़ के जाना है, वो राजा ये ऑर्डर दे रहा है जिसको तीस साल तक पाला था, पाल पोस कर बड़ा किया था, अब आप यहां पर नहीं रह सकते। और वो आदमी एक बार भी ये नहीं कहता कि क्यों। ऐसा कैसा एक और करेक्टर हमारी history में है, अकबर को राजा बनाने वाला बैराम खान। बैराम खान ने अकबर को राजा बनाया था, मुगल बादशाह बनाया था, और बाद में ऐसा कैसे अकबर को बैराम खान चुभने लगता है और अकबर बैराम खान कहता है अब हज के लिए जाइए, यहां नहीं रह सकते। लेकिन जब बैराम खान को यह कहा गया तो बैराम खान विद्रोह करता है, लड़ाई करता है, अपने अधिकार छीनने के प्रयास करता है। दुर्गादास जी यहां पर इसलिए और ऊंचे हो जाते हैं कि उन्होंने उस समय भी चूं तक नहीं किया। उन्होंने कहा, राजा का ऑर्डर है, स्वामी उस समय जसवंत सिंह जी थे, अब स्वामी अजीत सिंह, यदि ऑर्डर यहां नहीं रहने का तो मैं यहां से चला जाऊंगा। और यहां से मेवाड़ चले गए थे। फिर मेवाड़ से फाइनली कहते हैं उज्जैन चले गए थे।
और उज्जैन में वहीं पे मृत्यु हुई थी। उज्जैन शिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। उस शिप्रा नदी के किनारे दुर्गादास राठौड़ की छतरी बनी हुई, याद रखना कोई पूछ लेगा कि दुर्गादास राठौड़ की छतरी कौन सी नदी के किनारे बनी हुई, शिप्रा नदी के किनारे कहां पर बनी हुई, उज्जैन। उज्जैन रहा करते थे बाद में अपने अंतिम समय के अंदर। तो ये बातें भी थोड़ी सी याद रखना। मृत्यु वाला मैंने बता ही दिया, उनके टाइटल पढ़ लेते हैं हम, उपाधियां कौन कौन सी थी। कर्नल टोड कहता है वो राठौड़ों के यूलिसेस थे, यूनानी योद्धा हुआ एक यूलिसेस, ग्रीक वॉरियर हुआ है। किस कहते हैं जिस प्रकार उसने ग्रीस को दुश्मनों के हाथ से बचाया था, उसी प्रकार राठौड़ों को दुश्मनों के हाथ से कोई बचाने वाले थे तो दुर्गादास जी थे। इसलिए कर्नल टोड ने उनको राठौड़ों का यूलिसेस कहा है। उनको राजपूताने का गेरीबाल्डी कहा जाता है। गेरीबाल्डी इटालियन हीरो है, एक इटली का एक योद्धा था जिसने इटली के यूनिफिकेशन में मुख्य भूमिका निभाई थी। और जब इटली का इटली का यूनिफिकेशन हो गया था, इटली यूनाइटेड हो गया था, तो बहुत अच्छी लाइन है वर्ल्ड history की। इटली का एकीकरण होने के बाद गेरीबाल्डी सब कुछ छोड़ छाड़ कर कुछ एक बीजों का थैला लेकर एक अज्ञात द्वीप पर चला गया था और वहां पर खेती करने लग गया था। कुछ उसी प्रकार राजस्थान की रियासतों को एक करने वाला वो दुर्गादास जब देवारी समझौते में मुगलों के खिलाफ तीन बड़ी रियासतों को एक इकट्ठी कर देता है, वो आमेर को, मेवाड़ को, मारवाड़ को, सब कुछ करने वाला वो राजस्थान का योद्धा अपने अंतिम समय में जब राजा द्वारा उसे देश निकाला दिया गया, डिपोर्ट किया गया, तो सब कुछ छोड़ छाड़ के वो उज्जैन में उस क्षिप्रा नदी के किनारे महाकाल की सेवा में रत हो गया था और वहीं पर उसकी मृत्यु हो गई थी। इसलिए कहा गया कि वो राजपूताने का गेरीबाल्डी है। उन्हें मारवाड़ का अणबिंदिया मोती कहा जाता है, ऐसा मोती जो बिंदा नहीं गया है, अनपियर्स्ड पर्ल, ऐसा पर्ल जिसके अंदर कोई भी छेद नहीं किया गया, अणबिंदिया मोती था वो, अनपियर्स्ड पर्ल ऑफ मारवाड़ है, शुद्ध विशुद्ध व्यक्ति था वो। तो ये भाई दुर्गादास जी की सारी बातें थी। क्या महान आदमी रहा होगा, क्या महान कैरेक्टर रहा होगा। किसी एक राम जी नाम के एक जाट किसान हुए, उनका बहुत अच्छा एक दोहा है कि धमक धमक ढोल बाजे, अच्छी धमक नगारा की, आशा घर दुर्गो नहीं हो तो सुन्नत होती सारा की। कि यदि आसकरण के घर पे दुर्गादास नहीं पैदा होता तो औरंगजेब उस समय सब लोगों को मुसलमान बना के छोड़ देता। उस एक बंदे ने न केवल धर्म की, राज्य की, स्वामी की, अजीत सिंह की, राजस्थान की जो रक्षा की थी। इसलिए हम मारवाड़ में राजाओं को जाने नहीं जाने, पर जन जन की जुबान पर यदि कोई बंदा रहता है तो वो बंदे दुर्गादास राठौड़ थे, जो सबके द्वारा याद किए जाते हैं। तो आप भी याद रखना भाई दुर्गादास जी को। इवन अपने राजस्थान के बहुत अच्छे हिस्टोरियन हुए हैं गौरी शंकर हीराचंद ओझा।
तो जो गौरीशंकर हीराचंद ओझा उन्होंने किताब लिखी है jodhpur राज्य का इतिहास, history ऑफ jodhpur स्टेट। वो किताब डेडिकेट दुर्गादास को की, history ऑफ jodhpur स्टेट, jodhpur राज्य का इतिहास। इसका जो सेकंड एडिशन लिखा था उन्होंने, जो सेकंड एडिशन था वो दुर्गादास rathore को डेडिकेट किया गया था, दुर्गादास rathore को समर्पित किया गया था। यह भी याद रखना भाई कि कौन से राइटर ने अपनी पुस्तक दुर्गादास rathore को समर्पित कर दी थी, तो वो राइटर जो थे वो गौरीशंकर हीराचंद ओझा थे और उनकी बुक का नाम क्या है तो jodhpur राज्य का इतिहास, और उसका कौन सा एडिशन था, सेकंड एडिशन था। फिर आगे देख लेते हैं। अच्छा चलो वो एक बात बीच में रह रही थी, मैं बता देता हूं आपको। अजीत सिंह की बात एक रह गई, वो बता दूं। देखो अजीत सिंह वाले में उसमें नहीं लिखी हुई थी। नहीं तो अजीत सिंह ने अपनी एक बेटी की शादी मुगल बादशाह के साथ की थी। बेटी का नाम था इंद्र कंवर। इंद्र कंवर नाम की बेटी थी और इसकी शादी मुगल बादशाह फर्रुख सियर के साथ में हुई थी। मुगल बादशाह फर्रुख सियर के साथ में इसकी शादी की थी। हालांकि कहते हैं बाद फर्रुख सियर के मरने के बाद इसको वापस लेके आ गए थे। पर ये इंद्र कंवर अजीत सिंह की बेटी है, अंतिम कोई राजस्थान की राजकुमारी है जिसकी शादी मुगल बादशाह के साथ की गई। इसके बाद किसी भी राजकुमारी की शादी मुगल बादशाह से नहीं हुई थी। तो ये मुगल बादशाह का नाम रख लेना, याद रख लेना भाई, फर्रुख सियर नाम था। फिर एक और इंद्र कंवर से याद है, कहते हैं कि जब औरंगजेब ने अजीत सिंह को तो राजा बना नहीं रहा था, वो अजीत सिंह को देख लो उसने तीस साल तक राजा नहीं बनने दिए, तो jodhpur का राजा किसको बनाया जाए? तो उसने औरंगजेब ने कहा कि यार गज सिंह के टाइम में जब मारवाड़ के राजा गज सिंह थे तो राजा बनना चाहिए था अमर सिंह को, लेकिन अमर सिंह को बड़े होने के बावजूद उन्होंने नागौर दे दिया था। तो अब मैं अमर सिंह के कोई वंशज है उसको jodhpur का राजा बनाऊंगा वापस। तो अमर सिंह के बाद बेटे हुए थे राय सिंह, राय सिंह का बाद बेटा हुआ था इंद्र सिंह। तो उसने इंद्र सिंह rathore को, जो नागौर का राजा था, इसको छत्तीस लाख रुपए लेके jodhpur का राजा बना दिया था। तो ये भी याद रख लेना भाई, इंद्र सिंह rathore वाली बातें भी थोड़ी है। कौन? तो अमर सिंह का पोता है, ग्रैंडसन ऑफ अमर सिंह। कहां का राजा है? तो नागौर का राजा है। औरंगजेब ने कितने लाख रुपए लेके? तो छत्तीस लाख रुपए लेके। कहां का राजा बनाया? तो jodhpur का राजा बनाया। लेकिन jodhpur की जनता ने इसको स्वीकार नहीं किया था और jodhpur की जनता ने इसको भगा दिया था कि भाग यहां से। तो ये भी याद रखना भाई कि अजीत सिंह की जब औरंगजेब से लड़ाई चल रही थी, वो अजीत सिंह को राजा नहीं बनाना चाहता था, तो उसने किसको राजा बना दिया था? तो उसने नागौर के इंद्र सिंह rathore को राजा बना दिया था। कितने लाख रुपए लेके? छत्तीस लाख रुपए लेके बना दिया था। फिर एक और बात कहते हैं अजीत सिंह को खुद की मृत्यु भी अजीत सिंह के बेटे ने अजीत सिंह को मार दिया था।
तेईस जून 1724 को। इसका एक बेटा था बख्त सिंह। आगे मैं और बात बताऊंगा, ये दिन बताया भी था मैंने, हुरडा सम्मेलन में नागौर से गया था बख्त सिंह। ये दो भाई थे अजीत सिंह के बेटे थे, अभय सिंह और बख्त सिंह। इन दोनों भाइयों ने आपस में प्लान करके अपने बाप को ही मार दिया था, अजीत सिंह को, और बख्त सिंह बन गया था नागौर का राजा और अभय सिंह बन गया था jodhpur का राजा। तो बख्त सिंह ने इसकी हत्या की थी, मर्डर कर दिया था, मार दिया था। हालांकि खूब आलोचना की गई हमारे कवियों ने कि बख्ता बख्त बायरान क्यों मारियो अजमाल, वो हिंदवाणी रो सूरमोन तुर्काणी रो साज। ये बख्त सिंह तूने अजीत सिंह जैसे सूरवीर को क्यों मारा? वो समय हिंदुस्तान का सबसे बड़ा राजा और मुसलमानों को रोकने वाला था, पर मार दिया तो भाई मार ही दिया। पर कहते हैं कि अजीत सिंह का जब अंतिम संस्कार करने के लिए ले गए थे, उनका जो फ्यूनरल करने के लिए लेके गए थे, भगवान जाने कौन से भले काम किए थे, तो उनकी चिता जब जल रही थी, जब आग जल रही थी वहां पे उनकी लाश पे, तो खूब सारे मोर, तोते, बंदर, लंगूर भगवान जाने कहाँ से आए थे, आके उस चिता में बैठ गए थे और जल के स्वाहा हो गए थे। अपने RPSC क्वेश्चन है कि कौन से राजा की मृत्यु पर खूब सारे पशु पक्षी जलकर मर गए थे, तो याद रखना अजीत सिंह जल के मर गए थे। आज इतनी बातें करेंगे, कल और पढ़ेंगे। Thank you.